हलो दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपका खाना सिको में आज हम बनाएंगे लौकी के ला जवाब पराठे जो खाने में बहुत ही टेश्टी है और बनाना एकदम आसान है तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना शरू करते है तो सबसे मेले मैंने यहाँ पर ए इसके बीच में से कट लगा देंगे और इसकी किनारे से छिलके निकाल करके बीच में से छिलके रहने देंगे यह देखे इस तरह से अब हम कदुकश लेंगे और लोकी को हम कदुकश करेंगे देखे इस तरह से और इस छिलके को मैंने निकाल दिया है तो सारी लोकी को हम इसी तरह से कदुकश कर लेंगे और यहाँ पर मैंने एक परात ली है इसमें हम एक कटोरा भर के गेहूं का आटा डालेंगे एक चमच बेसन डालेंगे आधी चमच जीरा डालेंगे आधी चमच अजवाईन एक चमच लालमीट पाउडर आधी चमच हल्दी एक चमच धनिया जिरा का पाउडर स्वात के अनुसार नमक आधी चमच घरम मसाला और यहाँ पर मैंने अध्रक लसन और हरी मीट का पेश बना करके रखा है इसे डाल देंगे दो चमच तेल डालेंगे मोयन के लिए आदा निम्बू का रस अब हम इसमें लौकी डाल देंगे और सभी को अच्छे से मिला लेंगे इसमें हम पानी नहीं डालेंगे इसी से हम आटा गूठ लेंगे अगर जरुरत होगी तो पानी डालेंगे नहीं तो नहीं डालेंगे तो ये देखें मैंने पूरी लौकी से ही आटा गूठ लिया है इसमें हमें पानी की बिल्कुल भी जरुरत नहीं पड़ी अब हम इसके उपर थोड़ा सा तेल लगा करके इसे अच्छे से मसल लेंगे आटे को हम ढख करके 5 मीट रेष दे देंगे 5 मीट हो गया है और आटा अच्छे से सेट हो गया है अब हम इसमें से थोड़ा सा आटा लेकर के इसका लोया बनाएंगे और इसे हम सुके आटे में लपेट करके अच्छे से बेल देंगे इसे हमें रोटी की तरह बेलना है तो हमने बेल दिया है और तवे को मैंने पहले से गरम रख दिया था और तवा गरम हो गया है तो पराटे को हम इसके उपर डाल देंगे थोड़ी देर के बाद पराठे को पल्टेंगे और इसके उपर हम गी लगा देंगे आप चाहो तो तेल भी लगा सकते हो दोनों साइड अच्छे से गी लगा देंगे और इसे अलटते पलटते पराठे को अच्छे से सेक लेंगे तो ये देखिए हमारा पराठा अच्छे से सिख गया है तो इसे हम निकाल देंगे और इसी तरह से हम सारे पराठे बना करके तैयार करेंगे तो ये लिजिए हेल्दी और टेस्टी हमारे पराठे बन करके तैयार है पर आठे बहुत ही टेश्टी बने हैं आप इसे जरूर से ट्राइ करना वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाहिक करना शेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बुलिएगा थेंक यू